जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ एक ऐसी साधना जिससे आप माता काली और दुर्गा की शक्ति 11 दिन में ही प्राप्त कर सकते हो। साधना में ये चीज़ चढ़ानी है आप लोगों को, जो जो मैं वीडियो में बताऊंगी। अगर आप माता काली की, दुर्गा माता की पूजा पाठ अपने घर में नॉर्मल करते हैं, चाहे आप तामसिक रूप में करें या सात्विक रूप में करें, वो आपकी श्रद्धा है, उसमें मैं नहीं कुछ कहूँगी। अगर आप करते हैं अपने घर में पूजा पाठ, जोत जलाना, माता को भोग प्रसाद चढ़ाना, तो भैया आपको माता काली की और दुर्गा की दोनों ही शक्ति जोड़े में सिर्फ मात्र 11 दिन में ही प्राप्त हो जाएगी, जब आप माता जी को ये चीज़ें चढ़ाना अपने घर में अपनी पूजा पाठ के समय शुरू करेंगे। तो जो जो चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगी वीडियो के माध्यम से, ये चीज़ें आप लोगों को अपनी 11 दिन की साधना में लगातार माता रानी को चढ़ानी है, ठीक है। सिर्फ दो देवियों को, एक तो काली माता, एक दुर्गा माता। अगर इन दोनों ही देवियों की शक्ति को आप प्राप्त करना चाहते हैं और आप प्राप्त करने के लिए गुरु भी बनाते हैं, बड़ी बड़ी पूजा पाठ, मंत्र जाप, सिद्धि साधना सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन कुछ भी करने के बाद आपको इतना सा भी फल प्राप्त नहीं होता है, क्योंकि आपको शक्ति ही नहीं प्राप्त होती तो फल क्या ही मिलेगा। तो अब आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है। बस जो जो चीज़ें मैं बताऊंगी वो नॉर्मल तरीके से आपको माता को भोग में देनी है, ठीक है। और अगर ये चीज़ें आपने देना माता को शुरू कर दिया काली माँ के साथ जोड़े में दुर्गा को लेके, तो समझ लेना बस 11 दिन अपने आप को आप एक कमरे में बंद कर लो, यानी कि अपनी सेवा के लिए। अगर आप चाहते हैं तो 11 दिन आपको अपने आप को बंद कर लेना है और 11 दिन में ही आपको काली माता की और दुर्गा माता की ऐसी शक्ति प्राप्त होगी जो शक्ति आपके एक कहने से हर कार्य करेगी, चाहे वो कार्य आपका अच्छा हो, चाहे वो कार्य आपका बुरा क्यों ना हो। चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताऊंगी, पर बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहती हूँ। अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन कॉल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो देखिए, काली माता के जितने भी भक्त हैं और दुर्गा माता के जितने भी भक्त हैं, जिन जिन लोगों को काली माता के साथ दुर्गा की शक्ति को प्राप्त करना है या फिर दुर्गा माता के साथ काली की शक्ति को प्राप्त करना है, तो 11 दिन की ये साधना अपने घर में ज़रूर करें। और इस साधना में आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिंपल तरीके से जैसे आप पूजा पाठ करते हैं बस उस समय पे ये ये चीज़ें चढ़ानी है लगातार 11 दिन तक, और आपको दोनों ही शक्ति 11 दिन में ही प्राप्त हो जाएगी। चलिए मैं आपको बताती हूँ क्या क्या चीज़ें आप लोगों को चढ़ानी है। तो देखिए, ये 11 दिन की साधना में एक दिन में आपको दो टाइम पूजा पाठ करनी पड़ेगी, सुबह और शाम, ठीक है। और जो जितनी भी लेडीज़ हैं जिनको पीरियड्स आ जाते हैं तो वो समय छोड़ दें पूजा पाठ को, जब उनके पीरियड्स ख़त्म हो जाए तब से वो इस साधना की शुरुआत करें। तो आपको करना क्या है, जब सुबह पूजा करेंगे, जोत जलाएंगे, धूप बत्ती अगरबत्ती लगाएंगे माता के मंदिर में, उसके बाद चार कपूर जला के बड़े बड़े माता को सात बतासे चौदह लौंग का भोग देंगे, ठीक है। और सात हरी इलायची और उसी के साथ साथ थोड़ी सी मिश्री। सुबह का जो आप भोग देंगे माता को इस तरह से देंगे जैसे मैंने आपको बताया, हरी इलायची, मिश्री और लौंग बतासे, ठीक है। बस इतना ही सिंपल तरीके से सुबह का आपको भोग माता काली को और दुर्गा को दे देना है। फिर आएगा आपका शाम का समय। शाम के समय में आपको छोटी सी कंडी की अग्यारी कर कर माता को उसके ऊपर भोग देना है। उसके ऊपर आपको पांच बतासे, दस लौंग, एक ज, एक जायफल, एक नींबू काली माता का और एक जायफल, एक नींबू माता दुर्गा का, एक मीठा पान आपको भोग में देना है, ठीक है। जो मीठा पान देंगे उसमें से तोड़ के एक माँ काली के नाम का डालेंगे, आधा आधा करके, एक माता दुर्गा के नाम का डालेंगे और उसी के साथ साथ आप माता को ये सारी चीज़ें चढ़ाएंगे। और पांच सफ़ेद वाले पेड़े लेके आएंगे, उन पेड़ों में से आपको थोड़ा थोड़ा तोड़ के माँ काली को सबसे पहले चढ़ाना, फिर माता दुर्गा को चढ़ा देना, ठीक है। इस तरह से आपको ये ग्यारह दिन की साधना अपने घर में ही करनी है और इस साधना में आपको कहीं जाना नहीं है, कहीं आना नहीं है। इसमें सिर्फ आप घर में रहोगे और आपका जो पूरा ध्यान है वो माता की ओर ही होना चाहिए। कहीं कुछ लोग ऐसे होते हैं कि एक तरफ साधना भी कर रहे हैं, बाहर भी जा रहे हैं, घूम भी रहे हैं, पार्टी शार्टी भी कर रहे हैं, तो ये सब चीज़ें बिल्कुल मत करना। ये साधना करेंगे तो सिर्फ गुप्त तरीके से करेंगे, ना इस साधना के बारे में किसी को बताएंगे और अपने घर में ही रहेंगे, ठीक है। ये साधना करके दे लो ना माता काली और दुर्गा की शक्ति आपको प्राप्त हो जाए तो जो आपको मुझे कहना हो वो कह देना, मैं सब सुनने के लिए तैयार रहूँगी। चलिए भक्तों, हम मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माँ काली बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें।